हेलो, कैसे हो आप सब। चलिए आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम लोग अलग अलग मुख्तलिफ गाड़ियाँ यानी वाहन का इस्तेमाल अलग अलग मकसद के लिए करते हैं। सबसे पहले साइकिल। आज के वक्त में हम साइकिल का इस्तेमाल कब करते हैं? अगर हमें घर से स्कूल जाना हो तो हम साइकिल लेकर जाते हैं। अगर हमें घर से ग्राउंड पे जाना हो तो हम साइकिल लेकर जाते हैं। अगर हमें घर से हमारे वालिदैन या अम्मी कोई चीज़ लाने के लिए कहे बाज़ार से, तो हम वहाँ जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि कहीं भी जो छोटा फासला होता है, यानी कम फासले के सफ़र करने के लिए, वहाँ जाने के लिए या वहाँ से आने के लिए हम लोग साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। दो नंबर पर आती है मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल का इस्तेमाल हम लोग कब करते हैं? जब हमें एक गांव से दूसरे गांव जाना हो जो कि नज़दीक है, बहुत दूर नहीं, जैसे कि जिस सफ़र को एक डेढ़ दो तीन घंटा लगता है, चार घंटे लगते हैं, ऐसे सफ़र के लिए जब एक या दो लोगों को जाना हो, क्या होना चाहिए, एक या दो लोगों को जाना हो, ऐसे वक्त में हम मोटरसाइकिल का इस्तेमाल करते। तीन नंबर पर आती है कार। जब आपको जब आप तीन या तीन से ज़्यादा लोग हो और आपको सफ़र करना हो ज़्यादा दूर का, तो हम लोग ऐसे वक्त में कार का इस्तेमाल करते हैं। दूर के सफ़र से मुराद क्या है? जिस सफ़र को हमें बहुत वक्त लगता है, पाँच छः सात आठ घंटे लगते हैं, ऐसे सफ़र को, या उससे ज़्यादा वक्त लगता है, ऐसे सफ़र के लिए हम लोग कार का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से अगर सफ़र छोटा हो, एक गांव से दूसरे गांव जाना हो, आप दो या दो से ज़्यादा लोग हो, तीन हो, चार हो, तो ऐसे वक्त में हम लोग रिक्शा का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अगर हमको बहुत लंबे सफ़र करने हैं तो हम लोग कार के साथ साथ ट्रेन से सफ़र करते हैं, हम लोग बस से सफ़र करते हैं, हम लोग विमान से सफ़र करते हैं, उसके बाद में हम लोग पानी के जहाज़ से सफ़र करते हैं। इस तरीके से हम लोग इन चीज़ों से सफ़र करते हैं। अगर हमें सामान एक जगह दूसरी जगह ले जाना हो तो हम कौन से वाहन का इस्तेमाल करते हैं? अगर सामान छोटा हो तो हम हमारी बाइक पर भी रख लेते हैं, मगर अगर सामान थोड़ा बड़ा हो तो उसके लिए हमें रिक्शा लगती है। जो मालवाहू रिक्शा होती है ना, जिसमें सामान लाने ले जाने का काम होता है, हमें वो रिक्शा की ज़रूरत पड़ती है। अगर सामान बहुत बड़ा हो तो फिर हम क्या करते हैं, उसी सामान को हम लोग ट्रक में रख के लेकर जाते हैं। तो सामान ले जाने के लिए अलग गाड़ियाँ होती है और इंसानों को ले जाने के लिए अलग गाड़ियाँ होती है। मगर कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती है जैसे कि हमारा विमान, अगगाड़ी, बस, पानी का जहाज, ये जो सारी चीज़ें हैं इनमें इंसान भी सफ़र कर सकते हैं और इनमें सामान भी ले जाया जाता है।